अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, IT EXPERT के साथ मैं हूं कमर मलिक, एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूं। मेरे पास एचपी का प्रिंटर है, ठीक है, LaserJet Pro M12a normal printer है, सिंपल प्रिंटर है। और मेरे पास एक स्कैनर है कैनन का, इसका मॉडल आप देख सकते हैं, Canoscan Lide 300। अब मैंने अपने प्रिंटर को अपने सिस्टम पे इंस्टॉल किया है और अपना स्कैनर अपने सिस्टम के साथ अटैच किया है। अपने जो स्कैनर है इसके कोई ड्राइवर नहीं है, आप इसकी यूएसबी केबल से अपने सिस्टम में कनेक्ट करेंगे तो ये प्लग एंड प्ले आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। अब इसमें मैं डायरेक्ट अपने प्रिंटर पे स्कैन दे सकता हूँ, ठीक है। अगर फ़ोटो कॉपी करनी है मैंने तो डायरेक्ट मैं फ़ोटो कॉपी दे सकता हूँ। तो सबसे पहले तो आपने अपने अब आपको मैं दिखा देता हूँ कि किस तरह से कॉपी देनी है। कॉपी का बटन मैंने प्रेस किया है, ठीक है, मेरे सिस्टम में स्कैनिंग शुरू हो गई है और डायरेक्ट ऑटोमेटिकली यहाँ पर मेरे प्रिंटर में से कॉपी प्रिंट होके बाहर आ जाएगी। आप देख सकते हैं कि हमने जो कॉपी का बटन दबाया तो डायरेक्ट से ये मेरे प्रिंटर में से कॉपी होके पेज बाहर आ चुका है। तो तो सबसे पहले तो मैं अपने सिस्टम पर आता हूँ। यहाँ पर आने के बाद मैं अपने प्रिंटर के ड्राइवर इंस्टॉल करता हूँ। ड्राइवर आपने किस तरह से इंस्टॉल करनी है, जब आपको आप प्रिंटर लेंगे तो आपके पास उसके ड्राइवर्स की सीडी भी मिल जाएगी। आपने सीडी अपने सिस्टम में इंसर्ट करनी है और ड्राइवर इंस्टॉल करनी है। अगर आपके पास सीडी नहीं है तो आप गूगल पे अपने प्रिंटर का मॉडल नंबर लिखेंगे, वहाँ से ये ड्राइवर आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपने ड्राइवर्स को इंस्टॉल करना है। जैसे नॉर्मली सॉफ्टवेयर या ड्राइवर्स इंस्टॉल किए जाते हैं, आपने उस तरह से इसके ड्राइवर को इंस्टॉल कर लेना है। ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद आपने कंट्रोल पैनल पे आना है। यहाँ पर व्यू डिवाइसेस एंड प्रिंटर में आप आएंगे तो आपके पास आपका जो प्रिंटर है वो यहाँ पर आपको नज़र आया जाएगा। आपने इसको राइट क्लिक करके सेट एज डिफ़ॉल्ट पे इसको रख देना है। उसके बाद आप अपने स्कैनर से डायरेक्ट फ़ोटो कॉपी अपने प्रिंटर पे दे सकते हैं। बस ये थी छोटी सी वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।